नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे राजस्थान विधानसभा सचिवालय से जो रिपोर्टर की भर्ती आई है, यानी प्रतिवेदक जिसको आप हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में रिपोर्टर कहते हैं, उसके बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। डिटेल में चर्चा करेंगे कितनी वैकेंसी है, क्या सैलरी रखा गया है, selection process क्या है, सब कुछ यहाँ पर डिटेल में जानेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन करना। दोस्तों ये नोटिफिकेशन आज आया हुआ है, आप जाके ऑफिशियल वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। इसका PDF आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना। दोस्तों ये जो वैकेंसी आई है प्रतिवेदक के लिए आई है, यानी कि रिपोर्टर जिसको हम कहते हैं, ठीक है, उसके लिए आई है, जिसमें आपके टोटल आठ पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें से छः पद जो है वो हिंदी स्टेनोग्राफी के लिए है, यानी हिंदी रिपोर्टर के लिए, और दो पद जो है वो इंग्लिश रिपोर्टर के लिए है। ठीक है, अगर आपके वो दोनों लैंग्वेज आती है तो आप दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, अगर एक आती है तो एक में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों पे लेवल की बात करें तो पे लेवल ट्वेल्व रखा गया है। ये पे लेवल ट्वेल्व जो है ये राजस्थान के हिसाब से रखा गया है। ठीक है, अगर ग्रेड पे की बात करें तो अड़तालीस सौ ग्रेड पे, यानी कि अगर हम सेवन सी पी सी के हिसाब से बात करें तो ये पे लेवल एट होगा। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे अगर हम योग्यता की बात करें तो शैक्षिक योग्यता क्या रखी गई है, तो आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए। ठीक है, भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से, यानी कि कोई भी सर्टिफाइड विश्वविद्यालय से आपके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। ठीक है, अगर आपने स्नातक कर लिया और आपको शॉर्ट हैंड आती है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। शॉर्ट हैंड की अगर स्पीड की बात करें दोस्तों तो एक सौ चालीस शब्द प्रति मिनट की स्पीड से डिक्टेशन बोला जाएगा। दस मिनट का डिक्टेशन होगा और ट्रांसक्राइब करने के लिए दो घंटे दस मिनट का समय दिया, दो घंटे बीस मिनट का समय दिया जाएगा। ठीक है, वहीं इसके साथ सेकंड स्टेज में आपको पचास शब्द प्रति मिनट की स्पीड से टाइपिंग टेस्ट भी निकालना होगा। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट निकालना कंपलसरी होगा। बाकी मेरिट आपका जो है वो शॉर्ट हैंड टेस्ट पे बनाया जाएगा। ठीक है, ये तो दोस्तों इंपॉर्टेंट बातें थी। आगे बात कर लेते हैं कि कितनी वैकेंसी किस किस कैटेगरी में है। तो देखिए देखिए दोस्तों टोटल जो वैकेंसी है आठ वैकेंसी है। ठीक है, जिसमें से आपका चार वैकेंसी जो है वो सामान्य के लिए है, बाकी एस सी एस टी और अति पिछड़ा वर्ग ये सब के लिए है। ठीक है, तो अदर स्टेट से जो अप्लाई करेंगे वो सामान्य कैटेगरी में करेंगे। ठीक है, आरक्षण का लाभ केवल राजस्थान के निवासियों को मिलेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आप सामान्य कैटेगरी में अप्लाई करेंगे। ठीक है, बाकी यहाँ पे कैटेगरी वाइज दिया गया है। ठीक है, और यहाँ पे फीस की बात करें दोस्तों तो सामान्य कैटेगरी के लिए छः सौ रुपये का फीस रखा गया है और वहीं आरक्षित वर्ग के लिए चार सौ रुपये का फीस रखा गया है। ठीक है, आरक्षण का लाभ केवल राजस्थान के निवासियों को मिलेगा, मैं फिर से बता दे रहा हूँ। ठीक है, और आयु की गणना आपकी की जाएगी एक एक चौबीस से, यानी एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को आप अट्ठारह साल के हो रहे हों और चालीस साल के बीच में हो, अठारह से चालीस साल के बीच में हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। ठीक है, फॉर्म दोस्तों आपका ई ग्रास के माध्यम से भरा जाएगा। ठीक है, और बाकी कोई माध्यम से एप्लीकेशन स्वीकार नहीं किया जाएगा और एक बार फीस जमा करने के बाद फीस किसी भी दशा में वापस नहीं होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। फीस जो है आपका नॉन रिफंडेबल होगा। ठीक है, अठारह से चालीस साल एज होगा और इसमें कोई रिटन एग्जाम नहीं है, ठीक है। आपका पहले शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा, उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, ठीक है। तो आपको रिटन एग्जाम से घबराना नहीं है। यहाँ पे दोस्तों आगे बात करते हैं, ठीक है, कि कह रहा है कि राजस्थान विधानसभा द्वारा जारी होने वाले समस्त भर्तियों हेतु आवेदन करने पर एक बार ही आवेदन शुल्क देय होगा, ठीक है। आवेदन करने की अंतिम तिथि की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो आठ जून रखा गया है, ठीक है। अभी आपके पास टाइम है, आप सोच समझ लीजिए। अगर आपकी शॉर्ट हैंड स्पीड अच्छी है, ठीक है, आप 120 प्लस लिखते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 80-90 में लिख रहे हैं और सोचे कि हम 140 में कर लेंगे तो इतने आसान भी नहीं है, ठीक है। इसके लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है, ठीक है। एक्यूरेसी भी लानी है आपको। ऐसा नहीं कि खाली आपने शॉर्ट हैंड लिख दिया बस हो गया। शॉर्ट हैंड लिखने के बाद उसको पढ़ना भी है, ट्रांसक्राइब भी करना है और एक्यूरेसी के साथ करना है, ठीक है। तो आपका जो है आठ तारीख तक यानी कि आठ जून तक फॉर्म भरा जाएगा, लास्ट बारह बजे तक भरा ही जाएगा, ठीक है। तो आपको लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना, फटाफट से फॉर्म अप्लाई करके अपनी तैयारी में लग जाना है। इसमें कोई रिटन एग्जाम नहीं है, केवल शॉर्ट हैंड टेस्ट है और टाइपिंग टेस्ट है, ठीक है। और दोस्तों यह भी बता दूं कि यहाँ पे जो फॉन्ट मिलेगा आपको मंगल मिलेगा, ठीक है। मंगल यूनिकोड फॉन्ट दिया जाएगा, तो आपको फॉन्ट के लिए परेशान नहीं होना है, ठीक है। और यहाँ पे कह रहे कि अगर आप दोनों पद के लिए अप्लाई करते हैं, यानी हिंदी रिपोर्टर के लिए और इंग्लिश रिपोर्टर के लिए करते हैं, तो अलग-अलग आवेदन आपको करना पड़ेगा, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी जानकारी या राजस्थान सचिवालय की वेबसाइट पे दिया गया है, वहाँ पे भी आप जाके पूरा पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी ये PDF भी हम आपको यहाँ पे भेज देंगे, वो भी देख सकते हैं। और आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वही दीजिएगा जो आप आगे भविष्य में भी एक्सेस करते रहें, क्योंकि इससे रिलेटेड सभी जानकारी आपको मोबाइल और ईमेल पे दी जाएगी, ठीक है। तो आप वही दीजिएगा। बाकी यहाँ पे रिक्तों की संख्या घटाई बढ़ाई जा सकती है। और यहाँ पे आठवें नंबर में देखिए कि उक्त नियुक्ति प्रक्रिया को बिना कोई कारण बताए किसी भी समय निरस्त करने का अधिकार राजस्थान विधानसभा सचिवालय के पास सुरक्षित है, ठीक है। और पे लेवल की दोस्तों अगर हम बात करें तो पहले दो साल का इनका प्रोबेशन पीरियड जो होता है उस दौरान आपको पे लेवल बारह नहीं दिया जाएगा, ठीक है। उस दौरान आपको एक पे फिक्स कर दिया जाएगा, उसी फिक्सेशन के हिसाब से आपको पे दिया जाएगा। जब आपका परीक्षा काल पूरा होगा तो आपको अड़तालीस सौ ग्रेड के हिसाब से पे दिया जाएगा, ठीक है। वैसे ये गजेटेड पोस्ट होगा क्योंकि अड़तालीस सौ ग्रेड पे रखा गया है, ठीक है। आगे दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं आवेदन भरने से संबंध कुछ सामान्य निर्देश दिया गया है, ठीक है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भर सकते हैं और यहाँ पे स्कैन करके नवीनतम फोटो, हस्ताक्षर, ये सब आपको जेपीजी फाइल में लगाना है, ठीक है। मूल आवेदन पत्र में की गई प्रविष्टि को किसी भी परिस्थिति में बदलने की अनुमति नहीं होगी, इसलिए भैया फॉर्म भरते समय बहुत सावधानी पूर्वक भरिएगा, ठीक है। अगर आपने गलती करेंगे तो फिर उसका खामियाजा आप ही भुगतेंगे, क्योंकि फीस जमा होने के बाद ना तो आपकी फ़ीस वापस होगी और ना आप फॉर्म में संशोधन कर पाएंगे। इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आप अपना नाम, date of birth, father name, mother name, ये सब अच्छे से भरिएगा ताकि कहीं भी कोई गलती ना हो। फाइनल सबमिट करने से पहले आप फॉर्म चेक कर लीजिएगा, ई ग्रास के माध्यम से भरा जाएगा, निर्देश आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। पूरी विधिवत जानकारी ले लीजिएगा। आठ तारीख आठ जून लास्ट डेट है। आयु सीमा आपकी एक एक चौबीस से अट्ठारह साल काउंट किया जाएगा, अधिकतम चालीस साल होगी। बाकी राजस्थान के निवासियों को कैटेगरी वाइज पाँच साल सात साल छूट भी दिया जाएगा। और हमें नहीं लगता कि चालीस के बाद भी कोई रिपोर्टर की तैयारी करेगा, अगर कर भी रहा होगा तो उसको छूट मिलेगा अगर वो एलिजिबल है तो। ठीक है, आगे बात करते हैं दोस्तों, syllabus की बात कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे आयोजित की जाने वाली परीक्षा योजना देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, पहला आपका जो पहला चरण होगा शीघ्र लिपि गति परीक्षा, यानी कि जो प्रथम होगा आपका हिंदी या अंग्रेजी जिसमें आपने अप्लाई किया है वो दस मिनट का डिक्टेशन होगा और स्पीड होगी आपकी 140 शब्द प्रति मिनट। दो घंटे के लिए उसको ट्रांसक्राइब करने का लिए ट्रांसक्राइब करने के लिए यानी कि लिपिबद्ध करने के लिए दो घंटे बीस मिनट का समय दिया जाएगा। तो टोटल आपके ढाई घंटे में आपका पहला पेपर होगा। ठीक है, और कह रहे कि 140 अथवा इससे कम अशुद्धि करने वाले अभ्यर्थियों को उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा। ठीक है, तो ये तो डिपेंड करेगा कि कितने कैंडिडेट हो रहे हैं। ठीक है, तो मतलब अगर 140 से ज़्यादा गलती कर दी आपने तो आप वैसे ही बाहर हैं, बाकी अगर आप जितना कम गलती करेंगे उतने आपके चांसेस पक्के होंगे। ठीक है, और प्रथम चरण में उत्तीर्ण अभ्यर्थी ही द्वितीय चरण के लिए पात्र होंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। टाइपिंग टेस्ट आपसे तभी लिया जाएगा जब आप शॉर्ट हैंड टेस्ट क्वालिफाई होंगे। ठीक है, और कह रहे कि अभ्यर्थी की वरीयता प्रथम चरण की परीक्षा के आधार पर निर्धारित की जाएगी। ठीक है, प्रथम चरण यानी कि शॉर्ट हैंड टेस्ट में जितनी कम गलती होगी आपकी, उसी के हिसाब से आपकी वरीयता दी जाएगी। दूसरे चरण में दोस्तों आपका 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट होगा जो कि 50 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से रहेगा। ठीक है, और यहाँ पे दे रहे हैं कि टंकण गति परीक्षा कंप्यूटर पर यूनिकोड मंगल फांट पर ली जाएगी। ठीक है, मंगल फांट दिया जाएगा। अब मंगल फांट में कौन सा कीबोर्ड लेयर होगा ये इन्होंने नहीं लिखा है, तो आप लोग फिलहाल इसके लिए परेशान मत होइएगा। ठीक है, फिलहाल अपनी तैयारी कर दीजिए। मंगल फांट है तो मंगल इनस्क्रिप्ट होता है और यूनिकोड मंगल फांट दे दिए तो मंगल में आपका गेल भी आता है, सीबीआई भी आता है, ठीक है, रेमिंगटन भी आता है, तो सारे आते हैं, तो हमें लगता है कि सारे फांट यहाँ पे मिलेंगे। ठीक है, जो कृतिदेव करते हैं वो सीबीआई गेल कर सकते हैं, नहीं तो आरटीआई लगा के भी पूछ सकते हैं, फटाफट लगा के पता कर सकते हैं, पता आपको चल जाएगा। ठीक है, बाकी आपको जो है फॉर्म अप्लाई करिए, आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा तो आपको प्रथम चरण के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, आप अपने साथ केवल पेन पेंसिल और प्रवेश पत्र ले जाएंगे, बाकी कोई सामग्री ले जाने की अनुमति नहीं होगी। ठीक है, कोई भी कदाचार से अगर पाए जाएंगे तो आप उसके खिलाफ दोषी करार किए जाएंगे। फीस एक बारी फिर से हम बता देते हैं, यहाँ पे फीस दो है दोस्तों आपका छः सौ रुपया जनरल कैटेगरी के लिए, बाकी के लिए चार सौ रुपया रखा गया है। ठीक है, और आपका बाकी सूचनाएं जो है आपके मोबाइल पर एसएमएस के द्वारा ही आएंगे, तो आप नंबर वही दीजिएगा जो आप भविष्य में चलाते रहें। ठीक है, ऐसा नहीं कि नंबर देने के बाद आप उस, उस नंबर को बंद कर देंगे तो आपको कोई भी सूचना नहीं मिल पाएगी। फिलहाल अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो आपको सारी अपडेट आपको यहाँ पर मिलता रहेगा। ठीक है, रिक्तों की संख्या घटाई बढ़ाई जा सकती है, ये उनके ऊपर <coughs> उनके पास अधिकार सुरक्षित है। ठीक है, और यहाँ पे देखिए नियुक्ति की शर्तें मैंने पहले बताया कि प्रोबेशन पीरियड होगा, तो दो साल का जो परीक्षा पीरियड होगा उस दौरान आपका एक पे फिक्स होगा, उसी फिक्स के हिसाब से आपको पे मिलेगा, ठीक है। बाकी नियुक्ति के लिए योग्यता योग्यता ये सब यहाँ पे दिया गया, आप इसको पढ़ सकते हैं। पूरा नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में भी मिल जाएगा, आप जहाँ से भी जुड़े हुए हैं सब जगह आपको मिल जाएगा। आप हमारे फेसबुक पेज से जुड़े हुए हैं या आप हमारे इंस्टाग्राम पेज से जुड़े हुए हैं तो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप रिपोर्टर की तैयारी कर रहे हैं और आप हमारे पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या आप मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी है S T D for stenographer at Gmail dot com. तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद, जय भारत।